उसके पहले मैं कुछ कहना चाहती हूं कि इस कोष के प्रारम् हों पहले ही दिन से मैं देख रहे हूं कि जब फोई भी आ रहा है तो कहीं नहीं से संस्कित की चर्चा करी दे रहा है। इसलिए मुझे ये बताने का सकता रही है कि संस्कित की सपता है कि नहीं, उम्रदभास या जीवन लेकिन जब तक इसकी चर्चा होती रहेगी इसका मतलब वो जीवन थेल इसमें जान है अभी आई एतियान हो डाक्टर एवें जैग साहबी आएं वो भी कहीं न कहीं से संस्कित के आधार को लेकर ही बोले और इसका मतलब कि हम कहीं भी जाएंगे कितनी भी उचाई पे जाएंगे आगे पूछे जाएंगे अपनी घर वापस आएंगे ही संस्कित की छाओं में आगे देखें सबी सुखी हों लेकिन सुखी हों कैसे क्या पैसा कमा कर या किसी को मार के या खूब घर में सारे लगजरी वाले समान हैं उनको इकठा करके हम सुखी रहेंगे नहीं, जब हम स्वस्त रहेंगे तभी सुखी रहेंगे मेरा टॉपिक है प्राचीन चिकित्सा पद्दती यानि प्राचीन काल के लोग कैसे अपने आपको स्वस्त रखते थे हमारा जन्म ही इस प्रकृति की गोद में हुआ है और आप लोगों को पता है, लगभग सभी लोगों को पता होगा कि पंच महा भूतों में ही हमने जन्म लिया है इन्हीं में बिलीन हो जाएंगे यह सब बताने कि आशकता नहीं है अपको मैंने पहले ही बताया था कि भगवान का मतलब ये कि पंचों तत्वे वहीं से हम जन्म लेते हैं उसी में बिलीन हो जाते हैं जब तक हम प्रकृति के साथ अपने को आत्म साथ करते हैं उसका अंध मानते हैं तक प्रकृति भी हमें हस्ती खेलते जीवन्यापन करने का एक सुववसर देती है और ओर नाराज नहीं होती है लेकिन जिस दिन अपने आपको हम प्रकृति का स्वामी मान लेते हैं कि हम ही स्वामी हैं और प्रकृति मेरे अंडर में है उसको जैसे तैसे हम विधवदर छेड़ चार कर सकते हैं तो प्रकृति भी हमसे नाराज हुजाती है और अपनी वो साम्यावस्था या सामंजस खुद बठाती है हमारा तबाही करके. सूरी चिकत सब कद्धती. प्राचीन काल के लोग इसमें हमने लिखा है समस्कृत में भी है आरग्यम भासकरादी गच्छेद. अगर आपको निरोग रहना है तो आप सूरी के उगते हुए सूरी के सरड में जाईए. जैसा कि हम जानते हैं सूरू से ही जानते हैं जो उगता हुआ सूरी है वो विटामिन डी का सोथ है. अगर उसमें हम आजकल के डाक्टर भी राय देते हैं कि सन बात करिए. जो सूरी उग रहा तो आजाईए. पहले लोग क्या है? ते लोग लगा के सूरी के उगते हुए सूरी के सम्मुन आधा घंटा कम सकम विश्राम करते थे, खेलते कुछते थे, सरी स्वस्त रहता था. जब सरी स्वस्त रहेगा तो बीमारी होगी ही नहीं. यहां मेरा कहने का तात्पर यह भी है कि बीमारी आने के पूर ही अपने आपको इस तरह प्रिपेर कर लें कि बीमारी आने की सम्हावना ही नहीं रहे. यह नहीं कि बीमार हो गया तब चलें आप चिकित्सा करवा रहे ह अब बिटामिन D की इतनी कमी हो गई है सूरी के प्रकास की हम लोग। सूरी के संहुग जाने से ही नहीं जा पा रहे हैं यानि इतने बड़े-बड़े बंडेचा जो भी करब। तो अब हम बिटामिन D की गोलियां लेनी पड़ रही है खाने के लिए इसमें आप लोगों को मैं बता दूँ लाल हरा नील जी ए सुरी बैनी आह पिनाला आप लोग लिली से बोलते हैं वैग्वेवर बोलते हैं जो सूरी की साथ किर्णे निकलती है उसने ही रंग के बॉटल को अब उसमें पानी रख दिया जाए तो मैडम जानती हूं कि उस पानी को बात पितकफ जो चीज बढ़ रहा है उसी साथ से एक एक धकन दो धकन दिया जाए डीटेल मैं नहीं बताना चाहूंगी आप लोग घबडा जाएंगे तो उसमें बीमारियों के उपचार के लिए बहुत मितलब बढ़िया होता है इसमें दिया है रिग वेद में बताया गया है कि उसकी जो अवरक्त किर्ने जो फल्की किर्ने होती है वो बहुत रलावदायक होती है जिसमें सब्द्यों पासना है नि सुभा और साम सूरी के पुजा पहले किया जाता था वो विटामिन D लेने के लिए किया एता था, जैसे स्थीरदर्द, नागदर्द, अकडन, पीलिया, जलोदर्द, नेतर रोग, टीवी, सूर्य, ये सूर्य मतलब इन सभी चीजों को खत्म करता है, उसके रोगों को नास करता है, जल चिकित्ता, उसमें कहां गया है रगवेद में, नंबर भी जन से लेकर लाए परयंत, यानि मित्यू परयंत, जो काम आए वही जल है, जल, कभी-कभी हम देखते हैं, जब हमारा हाथ जल जाता है, तो हम कहते हैं, जल गया, यानि हमारे सरीज से जल निकल गया, तो इसका इतना मतल जब जल निकल जाता है, तो फखोले पढ़ जाते है तब तब तक पानी की इंडालते हैं जब तब आनीकी माज़ता है ऑप लोग जान तो बाजी पेट, इना तुल्लक ये, ये नहें कि हम जाके ब्रस बस कर लिए तब ही हैं, उसा पांच अब करेंगे, तो पेट की जितनी ब्यारियां हैं, धूर हो जाती हैं, जब पेट आपका साफ रहेगा, तो हम स्वस्त रहेंगे, वाई चिकित्सा, वाई चिकित्सा में प और सुबा का हवा तो आपक्सीजन से भराई रहता है, सबको पता है, जब इस सब चीजें में मिलेंगी, तो बिमारी अपने आपके स्वता भागेंगे, या नहीं होनी की संभावना रहेगी, अगनी चिकित्सा, अब आप सोचेंगे, अगनी से कौन सा चिकित्सा हो जा रह है, जैसे माली जे किसी को सीत घुरो हो गया, ठंड बहुत लगे, तुरण हमालाव जलाते हैं, या हीटर के सामने उसको ले आते हैं, अगनी किसी भी रूम में मिल सकता है, ये नहीं कि हम आप जलाएं तो ही, उसके बाद सिकाई करते हैं, ये अमीव चातन, अमीव चातन इ जाक ऐसे लगाते थे, जितने मंचर हैं और बेकलियां हैं, दूर हो जाते हैं, ये चिकित्सा, ये के बारे भी हैं, कि ये चिकित्सा प्राचीन काल में, ये केवाल ये करने के उद्यस से नहीं होता है, कि हम ये कर रहे हैं, उसका मेनत ही ये भी होता था, कि उसमें जो धु अगर आपको इसके बारे में जानना है अगर नहीं होता रहा है उसके बारे में आप पड़कर डीडिया जान सकते हैं सल्लेचिकिस्टा ये गलत छब गया है प्राचीन सालो में हमारे व्रीक वेदों में ही सल्लेचिकिस्टा बताया गया है ऐसा नहीं है कि बाद में हम सल्ल चिकिस्टा के बारे में जाने हैं उसमें क्या है कि वो विश्टोपला एक महिला रती है उसके युद्ध में पैर तूप जाते हैं तो अस्विनों मान के दो चिकिस्टा कोते हैं जो डूड़ुआ भाई होते हैं तो सलेचीकिटसी दवरा उसको पैर बनाते हैं पैर का- मतलब इसको नया पैर प्रदाम करते हैं यहनी हो सेलेचीकिटसी की इसको फ्रतान करते हैं और जो आप लोग चुचते हैं चैवानी साहि पराश्था के बहुत ताकतवर हो कहा होगा वो तो हाई है प्लस उनकी जो जुरियां होगी थी, आजकर सल्मान था, जो आपको पर जुरियां थी, उसको खटा खटा के यंग बनते हैं, वो सब भी उस समय था, तो उनको इस तरह से उनके चमडे को बदला, कि वो यंग दिखने लगें, और चेन प्रास तरह तरह के फल फून को खिलाया कि यंग बन गये, उनकी बुम्दव भीवान नहीं हो रहता, अपृत हो गये थे, लेकिन जब यंग हो गये, तो 16 साल की सुंदरी उनको मिली, अब कलबना कर लिजी, आपको 16 साल की कन्याया पारते हैं स्पर्स चिकित्ता, स्पर्स चिकित्ता के बारे में आप जानते हैं, स्पर्स एक ऐसा माध्यम है, कि जब हम, अभी आप बैठे हैं, किसी भी महिला को, कोई भी बुरुस अनिथा मत लीजेगा, अगर उसे स्पर्स करता है, तो उस महिला को पता चल जाता है, कि किस भाव से किस से मुझे स्पर्स कर रहा है उसके स्पर्स करने का धेय क्या है उसी बालक को या बच्चे को भी जब उसे स्पर्स करते है उस बच्चे को भी बता चल जाता है कि क्या है उसके अंदर जब बिमार को भी पढ़ता है कि बढ़ स्पर्स करिये कि उसे बैठाइए, प्रेम से समझाइए, तुम्हें कुछ नहीं हुआ है, तुम सब ठीक हो, तुम सब कर लोगे, आस्वासन बिदी, सबसे अच्छा मांसिक जिकित्चा का उपाय है, जो साइकलोजी जो आपकर पढ़ती है, मैडम जानती होंगी, उन्होंने लेक्षर भी इ ऐसे ही, जैसे साब ने बोला, फुर्ट पाक सिर्वी कर देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, योग, योग जी कितना तन और मन दोनों को जोड़ता है, जब तन स्वास्तर आएगा, तो मन भी स्वास्तर आएगा, इसका सब से, इसमें हडपा कालीम भी दिखाया गया, उसको सबस्तर आएगा, जब रिकायड में तो योग करना सुरू कर देते हैं, उनके सिर्पे बिल्कुल बाल नहीं था, एक रोमे भी लेकिन जब करने लगें, तो मैंने देखा, कि छोटे छोटे रोमे, ब्लैक ब्लैक से, हलके हलके से, खूंग ने गने में पर बाल आ रहे थे, म कि तुम भी क्या करो, सुरू से करोगी, मुझे तो समझ में नहीं है, मैं बाद में सुरू किया, लेकिन तुम से योग करो, तुमें भी स्वास्तर होगी, लेकिन हम लोग कह तो रहे हैं, लेकिन वास्तों में योग करती नहीं हूं, करना तो चाही ही, लेकर नहीं पाती हू और उसके फायदे हैं, इसमें बहुत टाइम नहीं है कि मैं कैसे बताओं, जैसे कि हमारे नोडबर भाइद बोले थे कि प्राहर क्या है, प्राहर जीकाई जाता है, मैं उसको अलग से बता लूँ कि प्राहर क्या है, धन्यवारू कि.